ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको परेशान कर सकता है ऑप्शंस को देखकर, पर इसमें परेशान होने जैसा है नहीं ऐसा कुछ। चलो ए नेगेटिव ए बी से छोटा है समझना इस चीज को, अल्फा बीटा से छोटा है और सी नेगेटिव है। तो सी नेगेटिव के कारण से क्या हुआ ना बेटा, अगर मैं अल्फा बीटा निकालूंगा that is C by A, ठीक, तो सी बाय ए और ए तो पॉजिटिव है इस इक्वेशन में, ठीक, ए क्योंकि मेरा वन है जो कि पॉजिटिव होता है और सी नेगेटिव है, that means product of the roots negative हो गया। तो प्रोडक्ट नेगेटिव हो गया, इसका मतलब अल्फा बीटा से छोटा है और अल्फा नेगेटिव भी है और बीटा पॉजिटिव है, दोनों में से एक, ठीक है ना। तो इसका सीधा सीधा मतलब क्या होता है कि अल्फा तो है नेगेटिव और बीटा है पॉजिटिव, ठीक, श्योर। अब अपन आगे चलते हैं, आगे क्या बोल रहा है, बी पॉजिटिव है, तो बी पॉजिटिव होने का मतलब अगर मैं अल्फा प्लस बीटा निकालूं, ठीक है, अच्छा मैं इसी कलर से लिखता हूं, बी पॉजिटिव का मतलब अगर मैं अल्फा प्लस बीटा निकालता हूं तो अल्फा प्लस बीटा निकालने का मतलब हुआ कि मैं लिख रहा हूं minus B by A, minus B by A. अब समझना ए तो वापस से वन है, क्योंकि बी पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव हो गया, तो sum of the roots negative मतलब एक रूट नेगेटिव एक रूट पॉजिटिव तो है ही। सम नेगेटिव होने का मतलब ये हो गया कि अब जो नेगेटिव वाला है ना वो मैग्नीट्यूड वाइज भी बड़ा है, ठीक है, इसका मतलब ये चीज हो गई अब, ठीक। तो अगर ये चीज हो गई तो अब इसका मतलब ये भी वैलिड है फिर तो, ठीक। तो अब अपन ऑप्शंस पे आते हैं, तो अल्फा छोटा है जीरो से, बिल्कुल सही बात। उसके बाद बीटा स्क्वायर ऑब्वियसली स्क्वायर तो जीरो से बड़े होंगे, और बड़ा कौन है अल्फा स्क्वायर के बीटा स्क्वायर, अल्फा स्क्वायर, तो ऑप्शन क्या हो गया बी, ठीक। आई थिंक ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है ना।